हेलो चैंपियंस, कैसे हैं आप सब? I hope आप लोग स्वस्थ और मस्त हैं। दोस्तों, मैं पीके मिश्रा आपका LETS SCORE100 में welcome करता हूं। दोस्तों, आज हम लोग चैप्टर 4 एग्रीकल्चर चैप्टर का Cropping Pattern topic पढ़ने वाले हैं। एंड दोस्तों, आप लोगों की जो एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम होती है कि सर किस सीजन में कौन सी क्रॉप कहाँ ग्रो होती है, क्रॉप्स के नाम याद करने में बहुत दिक्कत होती है, किन स्टेट्स में ग्रो करनी होती है बहुत दिक्कत होती है, राइट। I guarantee you कि अगर आप वीडियो को ध्यान से देखेंगे आपको एट the same time समझ में तो आ, आएगा ही, आपको तुरंत लर्न भी हो जाएगा। ये मेरी गारंटी है आपको, यस आपको ही कर रहा हूं मैं, राइट। आप प्लीज पेन एंड पेपर लेके जरूर बैठिए। चलिए इसी बात पे शुरू करते हैं। Now we are going to study cropping pattern, right. दोस्तों, जैसे कि हमारी कंट्री में मेनली थ्री थ्री सीजन्स होते हैं, राइट। कौन कौन से थ्री सीजन? एक तो समर सीजन होता है, फिर विंटर समर सीजन के बाद कौन सा आता है? बहुत लॉजिकल, ध्यान से सुनिए, इजीली आपको लर्न हो जाएगा, समझ में तो आएगा ही, लर्न भी हो जाएगा। कौन कौन से सीजन होते हैं? मेनली थ्री सीजन कौन कौन से हैं? समर सीजन होता है, राइट। समर सीजन के बाद कौन सा सीजन आता है? रेनी सीजन आता है, और रेनी सीजन के बाद विंटर सीजन शुरू हो जाता है। इसी तरह हमारा Cropping Pattern भी चलता है, राइट। तो आइए थोड़ा सा इसको डिस्कस करते हैं। अब जैसे summer season, summer season normally हमारा अप्रैल से शुरू हो जाता है, मार्च के लास्ट वीक से एंड अप्रैल के फर्स्ट वीक से गर्मियां लगनी शुरू हो जाती हैं, राइट। तो समर सीजन में हम लोग कौन सी, बहुत ही शॉर्ट ड्यूरेशन होता है समर सीजन में जो क्रॉप ग्रो करी जाती है वो जैद क्रॉप है। आइए इसे लिख करके देखते हैं और फिर समझते हैं। देखिए दोस्तों, देखिए समर सीजन इतना ही लिखेंगे। समर सीजन में, समर सीजन में हम जैद की क्रॉप ग्रो करते हैं। समर सीजन के ठीक बाद हमारा शुरू हो जाता है rainy season. Rainy season, rainy season में हम लोग, रेनी सीजन में हम लोग खारिफ, खारिफ की क्रॉप ग्रो करते हैं। एंड फिर हमारा आ जाता है रेनी सीजन के तुरंत बाद हमारा आ जाता है विंटर सीजन, राइट। और विंटर सीजन में हम लोग क्या ग्रो करते हैं? राबी, राबी की क्रॉप हम ग्रो करते हैं। एक तो ये तरीका हो गया लर्न करने का। दूसरा एक बड़ा इंटरेस्टिंग तरीका भी है। अगर आप लोगों ने पिछली वाली वीडियो जो कि हमारा टाइप्स ऑफ फार्मिंग पे है, अगर नहीं देखी है तो उसको जाके जरूर देखें। बड़ा ही इंटरेस्टिंग और मजेदार तरीके से कॉन्सेप्ट को एक्सप्लेन किया गया है। थोड़ा सा यहाँ पे भी मैं आप लोगों को बता देता हूं। आइए देखते हैं। देखिए दोस्तों, लास्ट वाली वीडियो में हम लोगों ने राबिया आंटी का एग्जाम्पल लिया था। राबिया, राबिया आंटी एंड उनकी फैमिली हमारी बहुत हेल्प करती है इन क्रॉप्स को समझने में और याद करने में। देखिए राबिया आंटी के दो बेटे हैं। राबिया आंटी के एग्जाम्पल से हम लोगों ने राइट ऑफ इनहेरिटेंस को समझा था, राइट। आइए देखते हैं, राबिया आंटी के दो बेटे हैं। राबिया आंटी के छोटे बेटे का नाम है जैद, जैद, राइट। और राबिया आंटी के बड़े बेटे का नाम है Arif, Arif, A R I F, Arif, right. अब देखिए राबिया आंटी एंड उनकी फैमिली हमारी कैसी हेल्प करने वाली है। राबिया आंटी के नाम में से हम ए हटा देंगे, हो गया हमारा राबी, राबी सीजन की क्रॉप हो गई। आरिफ भाई के नाम से पहले हम के एच लगा देंगे, राइट। के एच से क्या हो गया हमारा खारिफ। और जैद भाई तो पूरी तरीके से हमारी मदद कर ही रहे हैं। हालांकि जैसे जैद भाई फैमिली में सबसे छोटे हैं, उसी तरह जो क्रॉपिंग, क्रॉपिंग का जो सीजन होता है, समर सीजन में जो क्रॉप्स ग्रो करी जाती है जैद सीजन, वो भी सबसे कम टाइम लेती है। आइए सबसे पहले एक और ट्रिक है, इसे याद कैसे रखेंगे देखते हैं। देखिए के, के फॉर क्या होता है, देखिए के फॉर क्या होता है, के फॉर होता है कीचड़, राइट। के फॉर क्या होता है कीचड़, गलती से एच लिख गया। कीचड़ की स्पेलिंग हो गई K double E C H A D. K for क्या होता है कीचड़, और कीचड़ कब होता है, रेनी सीजन में, जब बारिश होती है तभी तो कीचड़ होता है। रेनी सीजन या मॉनसून सीजन में, मॉनसून, रेनी सीजन या मॉनसून सीजन में ही कीचड़ होता है। तो आप लोग याद रख सकते हैं कि kharif, K for, K for kharif and K for कीचड़, यानी खारिफ की क्रॉप जो है वो रेनी सीजन या मॉनसून सीजन में ग्रो करी जाती है। दूसरी चीज देखते हैं हम, ये देखिए राबिया आंटी का के नाम का पहला लेटर है R, R for Rabia and R for रजाई। और रजाई का इस्तेमाल कब होता है, रजाई का इस्तेमाल हम लोग विंटर्स में करते हैं। तो राबी की क्रॉप कब ग्रो, कब ग्रो करी जाएगी, विंटर सीजन में। तो राबी की क्रॉप कब ग्रो करी जाती है, राबी की क्रॉप्स को हम लोग विंटर क्रॉप्स भी बोलते हैं। और एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज हम लोग और देखते हैं जो कि हमारी इन क्रॉप्स को राबी, खारिफ एंड जैद को लर्न करने में काफी हेल्प करेगी और समझने में भी। देखिए जो जैद की क्रॉप होती है, जो जैसे जैद भाई फैमिली में सबसे छोटे हैं, उसी तरीके से जैद, जो जैद की क्रॉप हो, क्रॉप होती है उसको थ्री मंथ्स, उनका सीजन केवल थ्री मंथ्स होता है, राइट। और जो खारिफ की सीजन होती है, खारिफ की क्रॉप को केवल फोर मंथ्स लगते हैं। अभी हम लोग समझेंगे इसे डिटेल में, फोर मंथ्स। अब जो कि राबिया आंटी सबसे बड़ी हैं फैमिली में, राइट, तो उसी तरीके हम समझ सकते हैं। देखो जैद भाई सबसे छोटे हैं तो थ्री मंथ्स, उसके बाद आरिफ भाई हैं, हम लोग डिक्रीजिंग ऑर्डर में चल रहे हैं, राइट। तो पहले नहीं, ये इंक्रीजिंग हो गया, डिक्रीजिंग नहीं इंक्रीजिंग ऑर्डर में चल रहे हैं। तो जैद की क्रॉप को केवल थ्री मंथ्स लगता है सबसे कम, और खारिफ की क्रॉप को केवल फोर मंथ्स लगते हैं, और सबसे ज्यादा टाइम लगता है हमारा राबी की क्रॉप को सबसे ज्यादा, राइट, सेवन मंथ्स लगता है। अभी हम लोग इसे देखेंगे कैसे फोर मंथ्स लगता है, कैसे सेवन मंथ्स लगता है, जब हम लोग नेक्स्ट स्लाइड में चार्ट को पढ़ेंगे तब। आइए देखते हैं। Now cropping pattern देखते हैं। Physical physical diversities and plurality of cultures in India gets reflected in agricultural practices and cropping pattern also. इसे समझते हैं। देखिए फिजिकल डाइवर्सिटी मतलब क्या हुआ, हमारी कंट्री में कहीं पे माउंटेन्स हैं, कहीं पे प्लेन्स हैं, कहीं पे वैलीज हैं और कहीं पे डेजर्ट हैं, राइट। और हमारी कंट्री में कल्चर, नॉर्थ इंडिया में अलग तरह की कल्चर है, नॉर्थ ईस्ट चले जाइए अलग तरह की कल्चर है, वेस्ट इंडिया महाराष्ट्र एंड वहाँ अलग तरह की कल्चर है, और साउथ की कल्चर भी टोटली डिफरेंट है। तो जिस तरीके से हम फिजिकल फीचर्स एंड कल्चर अलग है, उसी तरीके से हमारा यहाँ जो क्रॉप को क्रॉप को ग्रो करने का पैटर्न और the variety of crops we grow, वो भी बिल्कुल फुल ऑफ डाइवर्सिटी है। और एक रीजन और भी है, अलग अलग फिजिकल फीचर्स अलग अलग क्रॉप्स के लिए अलग अलग तरह का टेम्परेचर और क्लाइमेट चाहिए होता है, इसीलिए इसलिए भी हमारी कंट्री में वेराइटी ऑफ क्रॉप्स ग्रो की जाती है, राइट। चलिए अगला समझते हैं। अगला है हमारा वेरियस टाइप्स ऑफ फूड। ध्यान दीजिए इन टर्म्स पे, क्योंकि जो हमारा अगला टॉपिक है Major Crops, इसी के बारे में, right. Various types of food and fibre crops. Food crops, food crops में कौन कौन सा हो गया, जैसे फूड में हो गया राइस हो गया, वीट हो गया, मिलेट्स हो गए, और फाइबर क्रॉप में अपना हो गया जूट हो गया, कॉटन हो गया, right. So various types of food and fibre crops. Vegetables आप लोग जानते ही हैं, vegetables and fruits, spices, spices अपना जीरा हो गया, क्यूमिन जिसे बोलते हैं, टर्मरिक हो गया, हल्दी जिसे बोलते हैं, राइट। एंड इसी स्पाइसेस के लिए तो ब्रिटिशर्स, स्पाइसेस के ट्रेड के लिए तो ब्रिटिशर्स आए थे साउथ इंडिया में, राइट। एंड कॉन्डिमेंट्स, बेसिकली दोस्तों कॉन्डिमेंट्स का मतलब होता है जैसे कि जो खाने के खाने में फ्लेवर, यानी जो हमारा भोजन होता है, फूड होता है, उसमें फ्लेवर ऐड कर देता है। कॉन्डिमेंट का एग्जांपल है जैसे मिंट लीव्स, पुदीना की पत्ती हो गई, कोरिएंडर लीफ जो धनिया पत्ती होती है हरी वाली, एंड चिलीज। क्या हमारे ये जो फूड को या खाने को क्या टेस्टी नहीं बना देते हैं, राइट? चलिए आगे देखते हैं। So so food, fibre crop, vegetable, fruits, spices and condiments constitute some of the important crops grown in the country, right? हम्म, चलिए अगला देखते हैं। जैसे हमारे पास थ्री सीजन्स होते हैं, उसी तरीके से क्रॉप के भी थ्री सीजन होते हैं। देखिए India has three cropping seasons, India has three cropping seasons. हम लोग ऑलरेडी से राबिया आंटी, खारिब भाई और जैद भाई की हेल्प से हम लोग ऑलरेडी इसे लर्न कर चुके हैं। दोस्तों अगर आपको समझ में आ रहा है ये जो हम लोग पढ़ रहे हैं, please subscribe the channel and encourage me. चलिए आगे देखते हैं। हमें भी मोटिवेशन मिलती है और आप लोग कमेंट्स भी आ, करते रहा करिए, कैसा लगा या कहाँ पे और बेटरमेंट हो सकती है। I am trying my level best कि आप लोगों को समझ में आए और चीज़ें याद भी हों, बट अगर कहीं पे अगर आप लोग सजेशन देना चाहें, suggestions are always most welcome. चलिए इसी बात पे शुरू करते हैं अगला। अब आ गया हमारा राबी, खारिफ एंड जायद। दोस्तों जैसे कि हम लोगों ने लास्ट स्लाइड में पढ़ा कि जो जायद की क्रॉप होती है वो समर सीजन में ग्रो करी जाती है और उसमें सबसे कम टाइम लगता है, राइट। तो जायद का सीजन नॉर्मली आप लोगों को पता ही है कि जब हमारी गर्मियां गर्मियों की छुट्टियां होती हैं, गर्मियों की छुट्टियों में हम लोग, राइट, जब हमारे स्कूल नॉर्मली ये मतलब जायद का सीजन का आप एक तरीके से समझ लीजिए कि अप्रैल में, मार्च में तो उसकी सोइंग होती है, अप्रैल में, में जैसे वाटरमेलन हो गया, मस्क मेलन हो गया, क्यूकम्बर ककड़ी, वो आप लोग देखते हैं जो सांप जैसी ककड़ी होती है, मतलब टेढ़ी मेढ़ी सांप, समझ आने के बोल दिया सांप जैसी, राइट, ककड़ी होती है। आइए देखते हैं। सो सबसे पहले हम लोग जायद को पढ़ेंगे। सबसे छोटा सीजन यह है हमारा जायद का, ये केवल थ्री मंथ्स का होता है, अप्रैल, मई एंड जून, राइट। जायद क्या होता है? A short season during the summer months, जब आप लोग छुट्टियों पे होते हो। चलिए, एक्चुअली जायद सीजन की जो क्रॉप्स ग्रो करती हैं उसको लर्न करने के लिए मैंने इलान भाई साहब, इलॉन मस्क भाई साहब की हेल्प ली है। और इलॉन मस्क भाई साहब को तो आप लोग जानते हैं, ये ड्राइवर्स ड्राइवरलेस इलेक्ट्रिक कार्स बनाने के लिए पूरी दुनिया में मशहूर हैं और ये बहुत मेहनती हैं। तो मैंने कहा मेहनती लोगों की थोड़ी सी हेल्प लेनी चाहिए। चलिए देखते हैं इलॉन मस्क हमारी कैसे हेल्प कर रहे हैं। देखिए ये जो इलॉन मस्क हैं, इसके लिए I think यहाँ पे लिखूं या दूसरी स्लाइड खोलूं। चलिए दूसरी स्लाइड ही हम लोग चलते हैं, दूसरे स्लाइड पे या पहली वाली पे ही आ जाते हैं। अब देखिए इलॉन मस्क हमारी हेल्प कैसे कर रहे हैं। देखिए इलॉन मस्क ये हैं भाई साहब, Elon, E L O N, Elon, right, Elon. अब मस्क यहां नहीं लिख करके, ये ट्रिक समझने के लिए ध्यान दीजिए आप लोग, इलॉन लिखने के बाद मस्क आप बाद में मत लिखिए, पहले लिख दीजिए मस्क, ठीक है। इलॉन मस्क भाई साहब को, इनको क्या पसंद है? वाटरमेलन। इनको वाटरमेलन बहुत ज़्यादा पसंद है और क्यूकम्बर, क्योंकि इनको बहुत काम करना होता है तो बहुत ज़्यादा खाना वाना नहीं खाता ये, ये फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स पे ही चलते हैं, राइट। तो इलॉन मस्क भाई साहब को पसंद है watermelon, watermelon and watermelon and vegetables, vegetables ऐसे समझ लीजिए आप लोग, वाटरमेलन एंड वेजिटेबल्स। अब देखिए ये जो इलॉन मस्क भाई साहब का नेम है, अगर हम इसमें इलॉन मस्क, अब इसमें केवल एक एम हम लोग और ऐड कर दें, क्या बन गया? Musk melon. Elon Musk भाई साहब देखो कितने हेल्पफुल हैं हमारी जैद की क्रॉप्स को लर्न करने के लिए। सो बेसिकली जैद सीजन की जो मेन क्रॉप्स हैं, बेसिकली फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स हो, क्या क्या हो गई? मस्क मेलन, वाटरमेलन और musk melon, watermelon, cucumber, right. और इलॉन मस्क भाई साहब ने एक ना काव रखी है अपने घर पे, वो चाहते हैं कि उनको शुद्ध दूध मिले, तो क्या करते हैं उन्होंने काव रखी है। अब काव के लिए क्या करते हैं, उनको फॉडर भी ग्रो करना पड़ता है, राइट। तो आइए एक बार हम लोग नजर मारते हैं कि क्या क्या चीजें होती हैं जैद की क्रॉप्स में, फटाफट देखते हैं हम लोग। ये रहा हमारा आ गया, देखिए जैद की सीजन में हम लोग क्या क्या क्रॉप्स ग्रो करते हैं। ये देखिए हमारा वाटरमेलन हो गया, ये लाल लाल वाटरमेलन आप लोग खूब खूब खाते होंगे गर्मियों में। उसके बाद वाटरमेलन के बाद हमारा ये मस्क मेलन हो गया, ये आप देख सकते हैं, राइट। उसके बाद ये रिज गॉर्ड जिसे तोरी बोलते हैं, राइट। एंड वेजिटेबल्स में आप लोग जानते हैं ये भिंडी, ओकरा और लेडी फिंगर, राइट। तो ये फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स हैं जो जैद की सीजन में ग्रो करी जाती हैं। चलिए नाउ हम लोग आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट है हमारा जैद के बाद हम लोग आएंगे, जैद की क्रॉप हो गई समर सीजन। समर सीजन के बाद हमारा कौन सा आता है? समर सीजन के तुरंत बाद आता है रेनी सीजन। और रेनी सीजन में जो क्रॉप ग्रो करी जाती है रेनी सीजन, देखते हैं रेनी सीजन में हम लोगों ने देखा, रेनी सीजन के बाद क्या आती है? अरे क्या बोल रहा हूं मैं, समर सीजन के बाद क्या आता है? Rainy season, right. Rainy season जैसे हम लोग कैसे याद किया था, हम लोगों ने याद किया था ना के, के फॉर कीचड़, और कीचड़ कब होता है? मॉनसून में, बारिश के सीजन में। तो रेन, तो फिर से समझते हैं, समर सीजन के तुरंत बाद कौन सा सीजन आता है? Rainy season. Kharif, K for kharif और के से कीचड़, मॉनसून। अब देखिए ये खारिफ की क्रॉप कब हम लोग सो करते हैं, इसकी सोइंग कब होती है? With the onset of monsoon, यानी मॉनसून कब शुरू होता है आप लोगों को पता है, मॉनसून कब शुरू होता है? मॉनसून, साउथ वेस्ट मॉनसून हमारी कंट्री में फर्स्ट जून को केरला में, अराउंड फर्स्ट जून केरला में एंटर कर जाता है और फिफ्टींथ जुलाई तक पूरी कंट्री में बारिश करने लगता है। साउथ वेस्ट मानसून, इस डेट को आप लोग याद रखिए, first June, around first June, कभी एक आध दो दिन पहले हो जाता है, एक आध दो दिन डिले भी हो जाता है। जो साउथ वेस्ट मानसून है केरला से एंटर करता है फर्स्ट जून को और फिफ्टींथ जुलाई तक पूरी कंट्री को कवर कर लेता है बारिश से। तो ये के फॉर खारिफ और के फॉर कीचड़, राइट। तो खारिफ की जो क्रॉप होती है रेनी सीजन यानी मॉनसून सीजन में सो करी जाती है और ये कब से शुरू होता है? जून। मैंने बोला फर्स्ट जून से एंटर करती है और फिफ्टीन जुलाई, तो जून जुलाई में खारिफ की क्रॉप को सो किया जाता है, राइट। अब, अब जैसे मैंने बताया था कि जैद की क्रॉप को केवल थ्री मंथ्स लगते हैं, राइट। उसके बाद जो खारिफ की क्रॉप है उसको केवल फोर मंथ्स लगते हैं तैयार होने में। अगर मान लीजिए क्रॉप जून मंथ में ग्रो करी गई है तो जून, यहां हम देख सकते हैं, अगर जून मंथ में ग्रो करी गई है तो जून हो गया, जुलाई हो गया, अगस्त हो गया एंड सितंबर हो गया। अगर जून, देखिए वन टू थ्री फोर, अगर जून में ग्रो करी है तो सितंबर में उसकी हार्वेस्टिंग होगी, एंड अगर जुलाई में ग्रो करी गई है तो देखिए, अगर जुलाई में ग्रो करी गई, जुलाई, अगस्त, सितंबर, then अक्टूबर, तब अक्टूबर में होगा। तो फोर मंथ अपने आप लगा, जून जुलाई से फोर मंथ काउंट कर लीजिए, आपको हार्वेस्टिंग सीजन को लर्न करने की जरूरत ही नहीं। याद रखिए फोर मंथ खारिफ की क्रॉप फोर मंथ जून जुलाई में ग्रो, अ, हम सो करते हैं। चलिए नेक्स्ट है हाँ, इंपॉर्टेंट क्रॉप्स। अब खारिफ सीजन जो कि फोर मंथ्स का होता है, इंपॉर्टेंट क्रॉप कौन कौन सी होती है, इसको लर्न करना बहुत ही आसान है, मजा आ जाएगा आप लोगों को। चलिए हम देखते हैं कौन कौन सी क्रॉप हम खारिफ सीजन में ग्रो करते हैं। इसमें एक ट्रिक है, वो ट्रिक प्लीज आप लोग ध्यान से देखिए। इसमें ये हो जाएगा, I think we need, I need to move previous to previous slide. देखिए इंपॉर्टेंट क्रॉप कौन कौन सी हैं, देखिए खारिफ सीजन की इंपॉर्टेंट क्रॉप्स हैं।
<clears throat> लर्न करने की बहुत ही आसान ट्रिक है, ध्यान दीजिए। मैंने लिखा पीएम, पीएम जो सोया, पीएम जो सोया कॉट पर, कॉट मतलब चारपाई, पीएम जो सोया कॉट पर बाजू, बाजू, बाजू में तुम, बाजू में तुम ग्राउंड नट खाओ, G R O U N D, ground nut, ground nut खाओ। ध्यान दीजिए, बहुत ही मजेदार है, आपको कभी नहीं भूलोगे आप लोग, एटलीस्ट एग्जाम तक तो नहीं भूलोगे। ध्यान दीजिए। सो राबी सॉरी खरीफ सीजन में जो हम क्रॉप्स ग्रो करते हैं तो उसको लर्न करने की आसान सी ट्रिक है क्या, पीएम जो सोया कॉट पर, अब पीएम इतने बड़े हों, अगर वो सो गए हैं कॉट पर, कॉट पे तो सोते हैं लेकिन सोते नहीं हैं, लेकिन सो गए तो क्या होगा, पीएम जो सोया कॉट पर बाजू में तुम ग्राउंड नट खाओ। अब देखिए इस ट्रिक पे कुछ चीजें पहले ही देख लेते हैं, नहीं तो कंफ्यूजन होती है। ये पर क्रॉस कर दीजिए, मे को क्रॉस कर दीजिए, खाओ को क्रॉस कर दीजिए। अब हमारा ट्रू आ गया कौन कौन सी क्रॉप हमारी खरीफ सीजन में ग्रो होती है। पी से हो गया पैडी, पी से हो गया पैडी, एम से हो गया मेज, जो जे ओ से हो गया ज्वार, सोयाबीन हो गया, कॉटन हो गया, बी ए से बाजरा हो गया, जे यू से जूट, टी से तुर, तुर यानी अरहर, यू से उड़द, एम से मूंग, एंड ग्राउंड नट आप लोग जानते हैं, बताने की जरूरत ही नहीं है। <laughs> प्लीज आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। एक बार फिर से मैं रिपीट करता हूं, यह है पीएम जो सोया कॉट पर बाजू में तुम ग्राउंड नट खाओ, राइट। <clears throat> चलिए, I hope आप लोगों ने स्क्रीनशॉट ले लिया है। चलिए now will move to the next slide. ये हो गया हमारा राबी सीजन की, ये हो गई हमारी सॉरी खरीफ सीजन की इंपॉर्टेंट क्रॉप्स हो गई, खरीफ सीजन में इंपॉर्टेंट क्रॉप। अब देखिए जैसे हम लोगों ने देखा था, एक बार दिखा देता हूं आप लोगों को, पी एम जो सोया, सोया कॉट, कॉट पर, पर जानते हैं हम लोग कैंसिल कर दिया, तुम बाजू में तुर उड़द मूंग, तुम बाजू बाजरा, बाजू बाजू में ग्राउंडनट खाओ, इजीली लर्न हो गया, राइट। I hope आप लोगों को मजा आ रहा है और समझ में भी आ रहा है, राइट। नेक्स्ट अब देखते हैं कि खरीफ में हम लोग कौन कौन से ग्रोइंग स्टेट्स हैं, कौन कौन से स्टेट्स हैं जहां पे हम खरीफ की क्रॉप को ग्रो करते हैं, उसको भी याद करने के लिए एक अमेजिंग सा इसी तरह का कुछ है, आइए देखते हैं उसको भी।
एंड उसको देखने के लिए हमें दूसरी स्लाइड पे चलना होगा एंड वो है हमारा, वेट अ मिनट, इसका हो जाएगा हमारा वेट, let me recall, मैंने जो बनाया था मुझे याद नहीं आ रहा बच्चों, एक मिनट, इसका मैं बनाया था मैंने, हाँ याद आ गया, यहीं पे लिखता हूँ क्योंकि स्टेट्स का नाम सामने रहना जरूरी है। आ, अरे भाई हाँ, चलिए अब देखते हैं। As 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 Disha, as D I S H A, as Disha, as Disha and Karma, as Disha and Karma, as Disha and Karma tell tell Tamil, UP, Bihar, Bihar web, web stories. दोस्तों आजकल के ना वेब स्टोरीज बहुत, आजकल हमारी इस नई जनरेशन को या सभी को वेब स्टोरी सभी को पसंद है। तो दिशा एंड कर्मा ये दोनों क्लासमेट्स हैं, दिशा एंड कर्मा। ये दिशा एंड कर्मा आज हमारी हेल्प करने वाले हैं खरीफ की क्रॉप किन किन स्टेट्स में ग्रो करने वाली, ग्रो की जाती हैं। आइए देखते हैं, दिशा और कर्मा की हेल्प से हम हेल्प लेते हैं और समझते हैं। देखिए, as Disha and Karma tell, ये लोग वेब स्टोरीज डिस्क्राइब करते हैं अपनी क्लास में, और इनकी खासियत यह है कि वो लोग तीन लैंग्वेजेस में वेब स्टोरी को डिस्क्राइब कर लेते हैं। बेसिकली जो वेब स्टोरीज तीन स्टेट्स के ऊपर बनी होती हैं, तीन स्टेट्स की वेब स्टोरीज को जाके क्लास में अपने दोस्तों से डिस्कस करते हैं, राइट। किन किन स्टेट्स की एल है तो यहां पे एक एल कैंसिल कर दीजिए, तेलंगाना की, तमिल की, यूपी की एंड बिहार की। और यहां पे वेब मतलब हो गया वेस्ट बंगाल। यहां पे स्टोरीज तो कैंसिल कर दीजिए, स्टोरीज तो आप लोग जानते हैं कि केवल लर्निंग के लिए की गई है। एज मीन्स आसाम हो गया। यहां पे बच्चों दिशा है, दिशा को हम क्या बनाएंगे, ओ लगा दीजिए, तो क्या हो गया हमारा ओडिशा। कर मीन्स क्या हो गया, कर्नाटका, कर्नाटका। कर्मा का कर हो गया कर्नाटका, एम ए हो गया महाराष्ट्र, टेल का हो गया हमारा टेल का हो गया हमारा तेलंगाना। और इसके अलावा दो और स्टेट्स हैं, पंजाब एंड हरियाणा। पंजाब और हरियाणा में भी खरीफ की क्रॉप ग्रो की जाती है। हालांकि खरीफ की क्रॉप वाटर इंटेंसिव होती है, बहुत पानी चाहिए होता है, तो नॉर्मली उन एरियाज में ग्रो करी जाती है जहां पे बहुत ज़्यादा बारिश होती है। लेकिन पंजाब और हरियाणा में सॉइल भी फर्टाइल है एंड वहाँ के फार्मर्स वेल ऑफ हैं। ग्रीन रेवोल्यूशन में उस एरिया का काफ़ी डेवलपमेंट हो गया था, तो वहाँ पे वो लोग इसको भी ग्रो करते हैं, आ, मतलब खरीफ की क्रॉप को भी ग्रो करते हैं। पंजाब और हरियाणा भी है, इसे में ऐड कर लीजिएगा। चलिए देखिए हम लोगों ने जो ट्रिक बनाई है उसमें से कोई स्टेट छूटा तो नहीं। As as stand for Assam, web web जो हम लोगों ने लास्ट में वेब बनाया था, वेब वेब मतलब वेस्ट बंगाल, राइट। और ओडिशा आ गया अपना, हाँ एक मिनट, दिशा एंड, यहां पे मैंने जो एंड की साइन लगाया, प्लीज आप लोग एंड ये वाला मत लिखिए, आप लोग एंड ये वाला लगाइए। एंड से आपको याद आ जाएगा Andhra Pradesh, and for Andhra Pradesh. As Disha and Karma, हम लोगों ने क्या ठीक एक बार रिवीजन करते हैं। As Disha and Karma tell Tamil, UP, Bihar web stories. आप लोग चाहिए तो इसका, चाहें तो एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मैं रिपीट कर रहा हूं, ध्यान से आप लोग सुन लीजिए। As Disha and Karma tell Tamil, UP, Bihar, यानी जो web stories Tamil language, Tamil state के बारे में होती हैं, तेलंगाना स्टेट के बारे में होती हैं, हाँ टेल में तो तेलंगाना हो गया, तमिल स्टेट के बारे में होती हैं, यूपी स्टेट के बारे में होती हैं और बिहार स्टेट के बारे में होती हैं। ये लोग कर्मा एंड दिशा उन वेब स्टोरीज की चर्चा खूब करते हैं क्लास में। I hope हमारा सारा हो गया। कर्मा केरला हो गया, महाराष्ट्र हो गया, और महाराष्ट्र में यूपी एंड बिहार भी है। I am so sorry, हम लोग हरियाणा बोल दिया था मैंने, हरियाणा नहीं होगा दोस्तों, वो गलत है, हरियाणा नहीं होगा, UP and Bihar. I am so sorry, Punjab और हरियाणा नहीं है इसमें, यूपी और बिहार में भी खरीफ की क्रॉप ग्रो की जाती है, राइट, यूपी बिहार। पंजाब आने हरियाणा हमारा आएगा राबी में। चलिए देखते हैं, तो ये हमारे स्टेट्स हो गए। Now we will move to the hmm अब नेक्स्ट क्या है, तो हमारा खरीफ में हमने देखा सो सो कब करते हैं, बारिश की क्रॉप है, हार्वेस्ट कब करते हैं, चार महीने ऐड कर दीजिए, इंपॉर्टेंट क्रॉप्स हमें हो गया। पीएम जो सो है कॉट पे, बाजू में तुम ग्राउंड नट खाओ हो गया, और ये हो गया, आप लोगों ने देख ही लिया, राइट। अब प्रेसिपिटेशन यानी बारिश इन, हाँ ये वाला बड़ा इंपॉर्टेंट, इस पर क्वेश्चन आता है, बहुत इंपॉर्टेंट, इसकी भी एक ट्रिक है, मैं शेयर करता हूं आप लोगों के साथ। In states like Assam, West Bengal and Odisha, three crops of paddy. यानी ये लोग पूरे जो एक एग्रीकल्चरल ईयर होता है इसमें ये लोग अलग अलग क्रॉप हर सीजन में अलग अलग क्रॉप ग्रो नहीं करते, क्योंकि वाटर एबंडेंटली अवेलेबल है, कोस्टल एरिया भी है। आसाम में तो वाटर आप जानते हैं आसाम का फ्लड मशहूर है, हर साल फ्लड आता है आसाम में ब्रह्मपुत्रा रिवर की वजह से। तो आसाम कोस्टल एरिया नहीं है लेकिन वहां वाटर प्लेंटी में अवेलेबल है। West Bengal and Odisha, basically Assam, West Bengal and Odisha में पैडी की थ्री क्रॉप्स साल में, यानी चाहे राबी हो, मतलब अदर एरिया के लिए राबी, खारिफ और जैद हो सकता है, बट ये लोग राइस ही ग्रो करते रहते हैं। और इनको <coughs> ऑस, अमन एंड बोरो के नाम से जानते हैं। तो इसको भी लर्न करने की एक ट्रिक है, आइए देख लेते हैं कि आसाम, वेस्ट बंगाल और ओडिशा। एक बार ना हम इसे यहाँ देखते हैं, हम्म, पहले वाली स्लाइड में है। देखिए ये हमारे स्टेट्स हैं, ये हमारा है, देखते हैं। ये देखिए आसाम हो गया अपना, ये आसाम, ये हो गया हमारा वेस्ट बंगाल कोस्टल एरिया है, ओडिशा के कोस्टल एरिया। इन तीनों जगहों पे पैडी की थ्री क्रॉप्स ली जाती है और इसको क्या बोलते हैं, A U S, Aus, Aman, Aus, Aman and Boro. इसको भी लर्न करने की एक ट्रिक है, बहुत ही आसान है, आप लोग ध्यान से देख लीजिए, ठीक है, आ, आपको आसानी से याद हो जाएगा, आप लोग भूलेंगे नहीं। स्टेट्स तो आसानी से याद ही रहेगा, देख लीजिए आसाम हो गया, वेस्ट बंगाल, वेस्ट बंगाल और ओडिशा नेबरिंग स्टेट है, आसाम ये हो गया, राइट। अब देखते हैं इनको बोलते क्या हैं। इनको हम लोग ऐसे याद कर सकते हैं, Aman, Aman and, Aman and bro. आप लोग बोलते हो ना व्हाट्सएप ब्रो, वही bro, Aman and bro, B R double O, याद रखना ब्रो में डबल ओ लगा देना। Aman and bro went to Australia, Aman and bro went to Australia, right. Learn हो गया आपको कैसे। अब इसमें क्या क्या हटाना है देख लीजिए। अमन का अमन रहेगा, एंड हटा दीजिए, वेंट टू हटा दीजिए, ऑस्ट्रेलिया में से केवल ए यू एस रख लीजिए, अब ब्रो में से आर को यहां से हटा करके आर को डबल ओ के बीच में रख दीजिए, तो क्या हो जाएगा, ब्रो नहीं रह जाएगा, क्या हो जाएगा, Boro. Aman and Aman Boro and Aus, इस तरीके से निकल आएगा। तो आप लोग याद रखिए, Aman and bro, Aman and bro यानी अमन और उसका भाई वेंट टू ऑस्ट्रेलिया। तो इस तरीके से हम इसे लर्न कर सकते हैं। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं और देखते हैं कि क्या कुछ है। हम्म, एक बार देख लेते हैं हम लोगों ने जो खारिफ पढ़ा हुआ है, खारिफ में हम लोग देख लेते हैं खारिफ की कौन कौन सी क्रॉप्स हैं, राइट। खारिफ की हमारी कौन कौन सी क्रॉप्स है देख लें। ये रहा सारा खारिफ की क्रॉप्स ये है, हम ध्यान से देखते हैं। खारिफ।
देखिए पीएम पी ये रहा हमारा पी। मैंने हम लोगों ने क्या किया था, पी एम, एम मतलब मिलेट, मिलेट में यहाँ हमने लोगों ने तीनों नहीं लिया है, तो हम एक सेकेंड दोस्तों, हम्म, यहाँ पे हम देखते हैं कौन कौन से हमारा <coughs> हाँ पैडी हो गया, मिलेट में रागी भी होता है, वो है नहीं यहाँ पे, बट मिलेट, मिलेट में तीन चीज़ें होती हैं। मिलेट, मिलेट बोल दिया, मिलेट में क्या होता है, ज्वार, बाजरा एंड रागी। तो देखिए ये हमारा ज्वार है, ज्वार ये है, ग्रीन होता है दोस्तों, जब ये ड्राई होता है ना ब्राउन हो जाता है, जैसे वीट ग्रीन होता है, राइट, जब वो राइपन होता है तो ब्राउन हो जाता है, या हाँ ब्राउन ही हो जाता है। तो ये भी जब राइपन हो जाएगी ये क्रॉप तो ब्राउन हो जाएगी। ये देखिए बाजरा है, तो मिलेट में से दो क्रॉप हम लोगों ने देख ली, ज्वार, बाजरा। अब देखिए ये मूंगफली का, मूंगफली का ये प्लांट है, एंड आप लोग जानते हैं मूंगफली ज़मीन के नीचे पैदा होते, जैसे आलू होता है उसी तरीके से, राइट। उसके बाद ये हमारा सोया, पीएम जो सोया, सोया, सोयाबीन, सोयाबीन की फली है, आप लोग देख सकते हैं। एंड ये मेज, पी पैडी हो गया, मेज, मेज यानी भुट्टा। बारिश के सीजन में आप लोग भुट्टा, भुट्टा खूब खाते हैं, नमक और नींबू लगा करके। चलिए नाउ हम प्रीवियस स्लाइड में आते हैं और समझते हैं। देखिए अभी हम लोगों ने क्या क्या कंप्लीट किया, अभी हम लोगों ने कंप्लीट किया है जैद हमारा कंप्लीट हो गया, खारिफ हमारा कंप्लीट हो गया। जैद में मैंने बताया तीन महीने लगते हैं, खारिफ में मैंने बताया चार महीने लगते हैं, और राबी में मैंने बताया कि सेवन मंथ्स लगते हैं इसकी क्रॉप को ग्रो करने में। और दोस्तों जैसे हम लोगों ने देखो, के फॉर कीचड़ यानी बारिश, आर फॉर रजाई, रजाई कब यूज करते हैं, विंटर्स में। तो राबी सीजन की क्रॉप को हम विंटर क्रॉप भी बोलते हैं, राइट। आइए देखते हैं। अब देखिए विंटर नॉर्मली ना हमारी विंटर हमारी नॉर्मली, अब देखो इसको याद करने का एक और तरीका है, ध्यान दीजिए। जब हम लोगों ने समझा था कि जून और जुलाई में सोइंग करते हैं हम खारिफ की, तो चार महीने आप देख लीजिए ना, जून जुलाई से चार महीने देखिए अक्टूबर ही आएगा, राइट, अक्टूबर आ गया। तो आपको रटने की जरूरत नहीं, जून जुलाई में चार महीने ऐड कर दीजिए, अक्टूबर आ जाएगा। अब जैसे कि जून, जून हो गया, जुलाई हो गया, अगस्त हो गया, जुलाई से करिए, जुलाई से करेंगे ना तो अपने आप अक्टूबर आएगा, और ये अक्टूबर से शुरू हो जाती है, ठीक है। तो हमारा जुलाई हो गया, अगस्त हो गया, सितंबर हो गया, अक्टूबर, वन टू थ्री फोर, हाँ ठीक है।
तो याद करने की जरूरत नहीं। जैसे हम लोगों ने क्या देखा, हम लोगों ने देखा पहले जैद, जैद की क्रॉप आती है, समर में जैद की क्रॉप आती है, समर के ठीक बाद रेनी सीजन आती है, रेनी सीजन हमारा जून जुलाई से शुरू हो जाता है, और रेनी सीजन के बाद क्या आता है, विंटर आती है। तो विंटर में विंटर की क्रॉप है, विंटर हमारा नॉर्मली अक्टूबर, अक्टूबर से मौसम में बदलाव महसूस होने लगता है और नौ अक्टूबर का लास्ट वीक आते आते सर्दी पूरी तरह से असर दिखाना शुरू कर देती है। चलिए, हालांकि और आगे आगे आने वाले मंथ में नवंबर दिसंबर में बढ़ती ही जाती है। चलिए राबी, राबी की क्रॉप को ग्रो करने में सेवन मंथ लगते हैं, हम लोगों ने पढ़ा। अब देखिए, अगर ये अक्टूबर, अक्टूबर टू दिसंबर यानी अक्टूबर नवंबर दिसंबर तीन महीने तक इसकी सोइंग का सीजन चलता है, तो आप अक्टूबर से सेवन मंथ, कुछ फार्मर्स होशियार होते हैं फटाफट अक्टूबर में कर लेते हैं, कुछ लोग ढीले ढाले होते हैं, आ, क्या बोलूँ यार, सबके अलग कंडीशंस हो सकती है, सबके अलग सर्कमस्टेंसेस हो सकते हैं, तो इस तरह का वर्ड मैं नहीं यूज़ कर सकता, ठीक है। सो बेसिकली याद रखिए, इसका सोइंग सीजन थ्री मंथ तक चलता रहता है, अक्टूबर नवंबर दिसंबर। और अक्टूबर से लेकर सेवन मंथ देख लीजिए, नवंबर से लेकर सेवन मंथ देख लीजिए, और दिसंबर से लेकर सेवन मंथ देखेंगे तो आपको यही मिलेगा। आप ये देख सकते हैं अप्रैल मई जून, अक्टूबर से सेवन मंथ देखेंगे तो अप्रैल आएगा, नवंबर से सेवन मंथ देखेंगे तो मई आएगा, और दिसंबर से सेवन मंथ देखें तो जून। आपको याद करने की जरूरत ही नहीं, एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूं, समर सीजन आता है, समर सीजन के बाद क्या आता है हमारा रेनी सीजन आता है, और रेनी सीजन जून और जुलाई में शुरू होता है। चार महीने ऐड कर दीजिए, अपने आप अक्टूबर आ जाएगा, जुलाई में चार महीने ऐड कर दिए अक्टूबर आ गया, ठीक है। तो समर सीजन आया, रेनी सीजन आया, उसके बाद विंटर सीजन आएगा, विंटर के बाद फिर से समर सीजन आएगा। तो बहुत ही क्लियर है, याद करने की जरूरत नहीं। <laughs> और इसमें सेवन मंथ जोड़ देंगे तो अपने आप निकला। तो हमारा जो राबी की क्रॉप होती है उसको सो कब कर सकते हैं हम, उसको सो करते हैं अक्टूबर नवंबर दिसंबर में, उसकी हार्वेस्टिंग कब होती है, अप्रैल मई जून में। चलिए क्लियर हो गया ये। <laughs> नाउ अब सवाल यह आता है कि रा, राबी के क्रॉपिंग सीजन में इंपॉर्टेंट क्रॉप कौन कौन सी होती है। इसको भी लर्न करने का बहुत ही आसान तरीका है, यहीं पे लिख लेते हैं। देखिए इसको लर्न करने का बहुत ही आसान तरीका है, आप लोग ध्यान दीजिए। चलिए प्रीवियस स्लाइड पे चलते हैं, वहां पे ना क्लियरली आपको, लेकिन यहीं पे कर लेते हैं, टाइम लगता है, यहीं पे कर लेते हैं। देखिए इसको लर्न करने की ट्रिक है, must must eat, must eat, must eat क्या है भाई, must eat grape, must eat grape as bar. ध्यान दीजिए, must eat grape as bar. दोस्तों आप जानते हैं बार में क्या मिलती है, वाइन।
राइट, और भी मिलता है लेकिन समझने के लिए हम वाइन लेते हैं। वाइन किससे बनती है? ग्रेप से वाइन भी बनती है, ग्रेप से वाइन बनती है, वाइन बार में मिलती है, बट ये वो वाला बार नहीं है जो आप, आप लोग सोच रहे होंगे। ये बार मीन्स बार्ले हुआ, राइट। आइए देखते हैं। सो मस्ट, दोस्तों यहाँ पे मस्ट किसके लिए है? मस्टर्ड के लिए है। मस्टर्ड हमारा ये रहा। ईट है लेकिन इसमें आप थोड़ा सा डब्ल्यू एच ऐड कर लीजिए तो वीट निकल आएगा। G R A stand for gram, जिसे हिंदी में चना बोलते हैं। और पी, देखो पी ई और एस, देखो इसको मिला लीजिए, ब्रेक कर दीजिए। हिंदी में आप लोग संधि विच्छेद पढ़ते हैं ना, वही कर दीजिए, संधि कर दीजिए। पी ई और ए एस का क्या हो गया? पीज, ये पीज आ गया अपना। और बार का बार्ली, एल ई वाई। तो हम लोगों ने कैसे लर्न किया? राबी की सीजन में कौन कौन से क्रॉप ग्रो कर, राबी के सीजन में कौन कौन सी क्रॉप ग्रो करते हैं, उसका हम लोगों ने क्या बनाया? उसका हम लोगों ने बनाया must eat grape as bar. चलिए I hope आपको समझ में आया और आपको लर्न भी हो रहा है। प्लीज आप लोग कमेंट करें और ये ट्रिक कैसे लग रही जरूर बताएं। यार हमें भी अच्छा लगता है, लगता है कि जो हम मेहनत लगा रहे हैं आप लोगों का फायदा हो रहा है, तो और मोटिवेशन मिलती है कि और अच्छा करने की है। सो प्लीज़ कमेंट जरूर करें और बताएं कैसा लगा। चलिए नेक्स्ट हम लोग देखने वाले हैं अब कि जो राबी की क्रॉप है वो किन किन स्टेट्स में ग्रो होती है। अगेन इसकी बहुत अच्छी ट्रिक है, आइए देखते हैं। ना, दो दोस्त हैं, दो दोस्त हैं और इन दोस्तों के ना कुछ जिंदगी के वसूल हैं और उन वसूलों से कभी समझौता नहीं करते। ये दोस्त हमारे कौन कौन से हैं? ये दोस्त हैं Punj and Harry, H A R Y. ये पुंज और हैरी हैं, इनके जिंदगी में कुछ वसूल हैं और उन वसूलों से कभी कंप्रोमाइज नहीं करते। क्या वसूल हैं आइए देखते हैं। तो पुंज और हैरी क्या करते हैं, ये हमेशा अपनी गाड़ी में जेके का ही टायर लगवाते हैं। क्यों ये जेके का टायर क्यों लगवाते हैं? क्योंकि जेके टायर में जेके टायर टोटल कंट्रोल, इसलिए। और दूसरा इनकी लाइफ का क्या फलसफा है, ये लोग एचपी के पेट्रोल पंप पे ही अपनी कार में पेट्रोल भरवाते हैं, right. So Punj and Harry JK tyre, JK company का टायर ही अपनी कार में लगवाते हैं और एचपी के पेट्रोल पंप पे ही पेट्रोल भरवाते हैं। और क्या करते हैं ये लोग, और ये लोग बहुत पर्टिकुलर हैं। ये लोग अगर कभी घूमने जाते हैं तो ये लोग यूके एंड यूपी यानी उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश को ही विजिट करते हैं और कहीं जाते ही नहीं। बड़े वसूल के पक्के हैं। JK tyre total control, HP का petrol pump and UK and UP ही घूमेंगे, कोई समझौता नहीं। आइए समझते हैं इसे। तो कौन कौन से राबी की क्रॉप किन किन स्टेट्स में ग्रो करी जाती है? भैया पुंज से हो गया पंजाब, हैरी से हो गया हरियाणा, जे के से आप लोग समझ ही चुके हैं, बताने की जरूरत नहीं, लेकिन फिर भी बोल देता हूं, जम्मू एंड कश्मीर। हिंदुस्तान पेट्रोलियम नहीं है भाई साहब, ये हिमाचल प्रदेश है, ये उत्तराखंड है एंड ये यूपी है। तो आइए देखते हैं क्या ये है। पंजाब हो गया, हरियाणा हो गया, हिमाचल प्रदेश हो गया, जम्मू एंड कश्मीर हो गया, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, इस तरीके से। पुंजन हरी भाई को thank you बोलते हैं हम लोग। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। ओ नेक्स्ट, चलिए नेक्स्ट है हमारा बारिश। हम लोगों ने खारीफ में देखा, खारीफ के सीजन में तो खूब बारिश होती है और जिन स्टेट्स में बारिश नहीं होती है, कम होती है, तो वहाँ पे ट्यूबवेल और पंपिंग सेट से हेल्प ले लेते हैं। लेकिन राबी में देखते हैं, राबी में आप लोगों को याद होगा ठंड तो पड़ती रहती है, ठंड में भी कभी कभी बारिश हो जाती है और हर साल होती है, डेफिनेटली होती है। ये जो बारिश होती है ठंड के सीजन में, ये हमारे राबी की क्रॉप्स के लिए काफ़ी हेल्पफुल होती है। लेकिन अगर बारिश के साथ अगर तेजी से हवाएं चलती हैं तो हमारे क्रॉप्स का नुकसान भी होता है। आप लोग नोटिस करिएगा या आप लोग रिकॉल करने की कोशिश करिए, बारिश में, सॉरी ठंड में, विंटर में, सर्दियों में, दिसंबर और जनवरी के महीने में बारिश होती है ना, ठंड और बढ़ जाती है, राइट। चलिए तो वही लिखा है अवेलेबिलिटी ऑफ प्रेसिपिटेशन, प्रेसिपिटेशन बोले चाहे rain, precipitation during winter month due to the, याद रखिए वेस्टर्न टेम्परेट साइक्लोन की वजह से जो बारिश होती है वो राबी की क्रॉप पे काफी हेल्पफुल होती है। आइए देख लेते हैं एक बार हम लोग <coughs> एक बार हम लोग देखते हैं कि राबी में कौन कौन सी क्रॉप्स हैं हमारी। खारीफ के हम लोगों ने देख ही ली थी, राइट। अब हम लोग राबी में देखते हैं, ध्यान से देखिएगा। कभी कभी एक चीज आप लोगों से शेयर करना चाह रहा था, कभी कभी ना बोर्ड के एग्जाम के जो क्वेश्चन पेपर हो तो उसमें क्रॉप दे देंगे, अब बोलेंगे आइडेंटिफाई। एक बार ऐसे क्वेश्चन आया था, राइट। तो इसको ध्यान, पिक्चर ध्यान से देखिए, इसलिए ये चीजें लगाई गई हैं, तो आप लोग इसे ध्यान से देखें। चलिए दोस्तों देखिए, जो हमारा वीट है, वीट राबी की crop, major crop wheat, wheat जब राइपन होकर के ये इसे ब्राउनिश हो जाती है एंड uh, पहले ग्रीन रहती है। <laughs> ये मटर, मीठी मीठी मटर सर्दियों में हम लोग खूब खाते हैं, मटर के नाश्ता, मटर का नाश्ता भी करते हैं, सब्जियों में भी मटर खाते हैं, राइट। और दोस्तों ये देखो वीट और बार्ले, बार्ले देखिए वीट एंड बार्ले में फर्क होता है। ये इसकी जो ये इसे हिंदी में बोलते हैं बालें, ये जो वीट का होता है वो छोटा होता है ये बालें, और इसका जो <clears throat> जौ, हिंदी में जौ बोलते हैं, इंग्लिश में बार्ले बोलते हैं। तो इसका जो आ, इसकी जो बालें होती हैं वो बड़ी होती हैं, है ना। तो I hope आप लोगों को समझ में आया। एंड उसके बाद ये तो हम लोग पढ़ ही चुके हैं, इलॉन मस्क भाई साहब ने हमारी हम लोगों की हेल्प करी थी। Musk melon, watermelon, watermelon, musk melon and ridge gourd, तोरी एंड भिंडी, okra and <clears throat> lady finger. दोस्तों आज के लिए इतना ही। Keep learning, keep growing. Thank you so much.